बहुत बड़ा निर्णे है कि किसी इसकीम को कानून का रूप दिया जाए और इससे पहले भी आपने देखा होगा मनरेगा जैसी जो इसकीम थी उसको रोजगार गारंटी कानून बनाके भारत की अमारी सरकार ने पूरे देश के अंदर लागू किया आज पैंशन को एक कानून बनाना और सबसे महत्वपून बात है कि उसमें कानून के अंदर भी ये तैय करना कि हर वर्स इसको 15% हम बढ़ाएंगे ये बहुत बढ़ी बात है हमने पिछले चार वर्सों की हम बात करें साड़े चार वर्सों की बात करें तो लगबख 45 लाख नए लोगों को हमने इस योजना के अंदर जोड़ा है पहले 50 लाख के आसपा संक्याती आज चोरान में लाख लोग पैंशन योजना से जुड़े पांचों की जब पैंशन बांदी उसमें भी असोगह rein soaking ने बहुत बड़ी छूट दी अब 100.500 भी असोग रोगी ने किय miracles के हैं देखा होगा किस परकार से महिला उन अपनी बात कई, बुजुर्गों ने अपनी बात कई, जो सच्चा ही है वो लोग उन्होंने बयान की है, आज एक घर के अंदर अभी मैं देख रहा था कि पाला नार मालों कोई तीन बच्चे हैं, तो 15 तिया 45 सो रुपे उस परिवार के अंदर आ रहे हैं, हर मेहने, 2000 रुपे साल के अलग से आ रहे है, 1000 रुपे उसकी मा की पैंसन आ रही है, जो अनात बच्चे उनको 5000 रुपे पैंसन आती है, तो एक परकार से आम जनता को सम्मल देने के लिए, बुक पंतरी जी की ये जो योजना है, इसका कोई तोड नहीं ह बीजेपी से गबराई हुई है, और आज भी आप देखें, पैंसन योजना जो है, भारत सरकार ने शुरू की थी, इदरा गांधी पैंसन योजना के नाम से, आज भी भारत सरकार के मातर 366 करोड रुपे आ रहे हैं, और राजस्तान सरकार साड़े 11,000 करोड रुपे इस य उसकी आज बिजाती और धर्म के नाम पर लडाते हैं, आज भी आप देखेंगे, तो आज देश के नोर्थिष्ट के अंदर क्या हालत इन लोगों कर रखी हैं, इससे पहले महँरास्ट प्हले अरियाना में, उससे पहले राष्तान में, जहां भी इनकी सरकारें रही हैं, डबल इंजन की बात करते हैं, जनता के अंदर जाती और धनम के नाम पे हिंदू मुस्लिम को, स्टी जर्नल को, जाट गूजर को आपस में काश्टों को लड़ाने का काम ये लोग करते हैं, आज सारी चीजे जनता के सामने आचुकी है, अभी परधान मंत्री जी की रेली थी, कुछ में उसके साड़े गारा सो बारा सु रुपे बढ़ा दिया, आज गहलो जी ने पान सु रुपे में सिलेंडर दिया है, राहूल गांदी जी की जो माला खड़ा के अंदर रेली थी, उसमें असो गहलो जी ने आवान किया था, और यह एलान किया था कि हम पान सु रुपे में सिलेंडर देंगे, आज रास्तान के अंदर पान सु रुपे में सिलेंडर मिल रहा है, कोई सोच भी नहीं सकता है, बारत सरकार, डीजल, पेट्रो, रसोई गैस, इनके दाम करने के केंदर के अंदर आई थी कि हम मेंगाई कम करेंगे, आज क्या हाला थे, दो करोड युवाओं को रोजगार देने की बात कर के आए थे, कि हर बार सम रोजगार देंगे, आज क्या हाला थे, जीडिपी बढ़ाने की बात करते थे, पता नहीं ट्रिलियन और पता नहीं किस आ किमे हैं कॉंग्रेस की थी कॉंग्रेस जनता को देरी थी और बीजेपी के कारीकरता इनी स्कीमों के नाम पे अपना बॉट बनाना चाहते थे जनता के बीच में जूट बोलते थे आज वो सारी चीजे इन लोगों को पता चल गई कि कौन शी सरकार इनके लिए अच्छा सोच देश और दुनिया की हर बड़ी खबर के लिए सबस्क्राइब करें नवदेश टीवी और पलपल के अपडेट्स के लिए बेल आइकन को दबारा ना खोलें क्योंकि आपकी खबरों का भरोसे मन साथ ही है नवदेश टीवी